जहें दोस्तो शιοस्टा उसकी संदापे ले इक crush इंगे होता है तो उसने उस टारण होता है जिसके अलगी होता है जैसे अधर जैसे उसा बच्चों में रिझेन कॉन-कॉन सा है असके बारे में बात करेंगे इसको कैसे मैंनेज को हुए इसके मैंनेजमेन के बारे में बाध करेंगे और दोस्तों इसकी मुन्मि पे दिक दोई दो पहले बात करते हुए हमारे मेशल एंचांस से ब्लीडिंग वोने के चांस बहुत ज्यादा है वहाँ पर कोंग सी आर्ट्री ब्लड सप्लाई करती है जिसके समर्ण यानि कि जहां दूस्टो वह दो दुए है इस एईर्टेस की क्लेजल बेक प्लेकसस की नाम है निपेल एरिया यहां पे भूँछ चोटी चोटी इकर्था आइसे मुख्या जो आको फिस आपर आपना इकर्था होती लाप इंजरुरी वहोने की दूसे ज्यादा और नोस बीडिंग के यह सिस क्याज़ hypothesis होते है। यह नोस गूेडिंग के वह वर सार नहीं के जयादा दिखा देता है। औरे कोछ गुँष कुछ कारण और नाऊस बीडिंग है ते जोश्तन बात है कौन और सिसे थे अगधा किया नि właści गुड़ hazak इन्वा के पास जब कोई एलर्जिक कंडिशन हो या ड्राइव की विज़से या इसे विदर की विज़से जब बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है तो उस ड्राइनेस की विज़से वहां पे आर्ट्रोस जो तपिलरिस है वो रप्सर हो सकती है अगर बच्चे को से नोस बेडिंग होता है इसमें ड्राइनेस का खास ज्यान रखते अगर बहुत बड़े नेल्स है तो यह रिपीटेडनी होने के चांस रहता है इसने कैपिलरिस रप्चरों प्रोसक्ति हो ऐसे केसिस में दोस्तों कभी-कभी बच्चों को अपने नोस को रब करने की जोड से उसको रबिंग की जोड़े होती है उसकी वज़े से कभी-कभी बच्चों में नोस बुट दिखाए पड़ता है कभी-कभी गोस्तों माइल्ड ट्रॉमा खेलते खुटते कभी-कभी इंजने अब जाती है तो यह इतना संसेटिव पार्ट होता है कि तुरंत वाह समेंडि सकती है और जिसकी से व्लड निकल सकता है तो जब बच्चे को ब्लाज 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 ब्लिदिग नहीं है यह वह कोई बहुत बड़ा मेजर प्रॉब्लेम नहीं है एक यृप्यमेन रप्चर होना एक प्रॉब्लेम है लेकिन दोस्तों इसमें आप उसको घर पे भी मैने सबसर पहने पैनिक ना हो और उस branding केसे रूप के जो फीलिंग सबसर बेस्ट तरीक आई प्लेशर दोसक्तर नियुक्त के रखोगे तो फ्रोड दोल में दिरे-दिरे-दिरे स्टॉप हो जाएगा और आपको अगर हो रहा है या ब्लेडिक ज्यादा हो रहा है तो आप वस्पितल पहुचो तब तक उस फ्लोग को कंट्रोल करने के लिए आप सबसे पहने बच्चे का हेट टोड़ा सा डाउन करके उसके वर अपने फिंगर के टिप को नेजल पर से बब जाएगा लेकिन टेंपर जब आप कर पर होते हो ज्यादा पैनिक ना करके वह एक्सेसाइज करें वह मैनेजमेंट करें तो तुरन आपको बच्चे का बेड़ कम आता हुआ दिखाए देगा दूसरों यह चीज़ एड़ल्ट में भी देखने को मिलती है एड़ल्ट में प् फिंगर बलती से ज्यादा अंदर खुड़ेतने की विज़ा से टाच होगे तो प्रॉमा कोई एक्सीडून के विपसे ब्लीडिंग हो सकता है उसके साथ संद उसको एक और कोज है अगर आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है लेकिन आपको अगर नोस ब्लीड हो रहा है त उस कारणों की विज़ा से ज्यादा हायोत ब्लड पेसर की विज़ेस विज़ेस नहीं आपकी यापिलरी डेमिट हो सकती है और दोस्तों कभली का बार बहुत सारे ऐसो ड्रॉब्लम नहीं जिसके लॉंग टर्म यूस की विज़ेसे जैसे की जो ब्लॉद थिन हो वैसे ब्ल अगर बहुत ज्यादा ब्लड रिकरेंट आपको हो रहा है तो इसके नहीं प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूर है इसके लिए आप उसके मेलिंग को स्टॉप कर सकते हैं लेकिन मैने जैसे बताया कि सबसर्ट पहला और इंपोर्टन काम होता है कि आप अपने न इसका हुनापति में क्या हिलाच होनीब्टि में कॉन कोन सीयी और नियेशन है जो आपके नोस बिरिंग कुझ बारे में बात करने में और शभल ने नोस में अपने में एक साहिग में पता क्यों है कि हमारे ब्ली इंग सथा ब्लोड यानिंई को थोते पिखाये पते हैं क्लोटिंग वो दिखाई पड़ता है तो प्लेट वाला ब्लेड हो व्या फ्रेल्स ब्लेड हो या कभी कभार थोड़ा बहुत तो यह साथ जब शिंटम्स आपको दिखाई पड़े तो पॉन-पॉन-पॉन-स वेडिसिंग में बहुत अच्छे से काम करते हैं तो पहली हमामालेस मतले टिंचर तो हमामालेस मतलेश मतले टिंचर की 15 बॉन-सुबा 15 बॉन-साम को आदो तब पानीम्स करके आप पीजिये 15 दिन पंटिन्यूइस का प्रयोग कीजिए 15 दिन के बाद आपको लोज लेडिंग का प्रोब्लेम जर्म और से क्लिक वोड़ जाएगा वो प्रॉब्लिम हो रहा है वो नहीं होगा इसके साथ साथ डेडिंग अगर ज्यादा हो रहा है तो मैंने फॉन्गूर मदर टिंचर का भी आप इस्तमाल कर सकते हैं प्रॉब्लिम हो रहा है तो इन दोनों मदर टिंचर का यूज करने के बार आपको ब्लेडिंग का प्रॉब्लेम ज्यादा तर प्यांगिंग के टाइम के ताइम के सम पिटाइन पर आपको दिखाए परता है यहां एक को ऑपको ज्याद साइदक्याब में ब्लेडिंग बीडिंग काल closely, इसी कंड़िशन में और तो थी आपको ş Raptation मेंज हो ra my auga करी ऑने से आपको एरashes मी таких में काफि आरां दिखाओ पड़ेगा गर्मियों में ज़्यादातर बाहर गुमने की विवसे अगर आपको नुर्स बूर्ड आपको दिखार पड़ रहा है तो इस कंडिशन में देश्टो आप नुर्स बूर्ड का इस्तिमाल कर सकते हैं मैट्रिक ऐसे फट्टी सुभा साम बूर्बर बूंद करके आप कंटेनी 15 दिन लेजिए आपको मैट्रिक ऐसे लेने के बाद काफी हद तक नुर्स बूर्ड इडिंग में आराम दिखेगा दोस्तों इसके साथ एकना आपको specific medicine बताना चाहूंगा जो इस गर्मी के वातारों में जब बहुत ज्यादा बूर्थ है बहुत ज्यादा बर्मी है दोस्तों भलो 9.40 बूब्रोब्ड सुबह साम चांटीनीव 15 दिन बलने से आपको गर्मी की वड़र ज्यादा प्रप्रोब्लम होते हैं वह आपको काफी हद तक आराम देगी काफी हब तक सारे वह प्रप्रोब्लम को आपके रिजलाई कर देगे दोस्तों वे 5 हम्याद्रि या जब तक आप और पर मैनेजमिन नहीं कर पाते हो तब तक के लिए आप उसको प्रेशर ने के इस एक्टिविटी से भी आप उसमगने नोस ब्लेड को कम कर सकते हैं अगर बच्चे हैं ड्राई ज्यादा रहते हैं नोस्टे उसके प्राई रहते हैं तो प्रिकोन टॉयल हु हाई ब्लेड एक्टिव एं जसकी विधयर से आपको नोस ब्लेड हो रहे है तो आप अपने हाई ब्लेड फूरां की मेडिशन रहे के उसको उसको अलेवल में रखे ताकि अपको ब्लेड फिरसे के विजए और आपके तेंदेंसी सी नॉज ब्रीड की है तो ब्लाड पतला होने की वज़े से जवदी इस ब्लेडिंग स्टॉप में होगा तो आप अपनी ऐसी दवाईियों को भी डॉक्टर के पास कंसल्ड करके उसको भी अतने अक्पोडिंग जो दोजी से उसह सब सब्सक्राइब तो यह था मैनेजमेंट इसके सब्सक्राइब और कुछ इनफोर्मेशन विगार्डिंग नौस ब्लिडिग तो आशा करता हूं विश्तों कि आपको वीडियो इंफोर्मेटिव लगाओगा जय रहें जय बारव